तो उसका ज्ञान तो हमको होगा ही होगा। प्रेम करने वाले से अपने को हम कहाँ छुपा पाते हैं? जिससे हमारा प्रेम होता है उसके सामने हमको आज नहीं तो कल प्रकट होना पड़ेगा। भगवान से यदि हमको प्रेम होगा तो भगवान अपने को छुपा पाएंगे क्या? आज नहीं तो कल निरावरण होंगे ही होंगे। और ये अब मेरे ठाकुर को प्रकट करने का ये स्वभाव ही है, उन्हीं का तो आयोजन है अपने को प्रकट करने का, कि तुम एक जगह काहे को देखते हो, ऐसा कौन सा स्थान है जहां मैं न हूं। ये उन्हीं को प्रकट, अपने को प्रकट, ये ज्ञान, ये प्रेम, प्रेम का महाराज साफल्य ज्ञान में है। भगवत प्रेम का साफल्य ज्ञान में ही है और वैराग्य में है। तुष्टि पुष्टि क्षुद पायो निवृत्ति, हमारे श्री नवयोगेश्वर संवाद में इसको बहुत सुंदर ढंग से प्रतिपादित किया गया। तो यदि हमारे जीवन में महाराज ये प्रेम है तो विवेक आएगा ही आएगा, और महाराज आनंद हमारे जीवन में आएगा, वैराग्य हमारे जीवन में आएगा, वैभव हमारे जीवन में आएगा। भगवान ने कहा कि तुम लोग चिं-, चिंता मत करो, श्री प्रहलाद जी के समीप तो मैं जाऊंगा। और महाराज वहां से भगवान पुंडरीकाक्ष शब्द प्रयोग किया गया है, और आकर के श्री प्रहलाद जी महाराज के सामने शंख चक्र गदा पद्म धारण करके हमारे ठाकुर प्रकट हो गए। और जब श्री प्रहलाद जी महाराज के सामने प्रकट हुए तो प्रहलाद जी महाराज भगवान की इतनी मधुर स्तुति करते हैं। भगवान को स्तुति बहुत प्रिय है, भगवान को जो स्तुति करने वाले प्रिय लगते हैं। श्री प्रहलाद जी महाराज ने जो स्तुति की, आठ श्लोक है स्तुति के, बहुत प्यारे श्लोक हैं ये। हमारे श्री प्रहलाद जी महाराज ठाकुर को निहार करके कहते हैं, हे त्रिभुवन कमनीय प्रभो, त्रिभु महाराज त्रिभुवन कमनीय शब्द का प्रयोग किया है। आपके अंदर ये त्रिभुवन है, सकल कलंक हरम पर प्रकाशम, इस महाराज सक-, सकल माया का अपहरण करने वाले परम प्रकाश स्वरूप, अशरण शरणम शरण्यमीशम, आप अशरण के शरण हैं, हम आपकी शरण में आए हुए हैं, आप हमारे ईश हैं, और आप इस जगत को बनाने वाले, पालन करने वाले और संहार करने वाले हैं। हरिमजम अच्युतम ईश्वरम प्रपद्ये, हम आपकी शरण में ग्रहण कर, हम आपके प्रणिपत होते हैं, आपके चरणों में हम आते हैं। और भगवान की जब महाराज इन्होंने बड़ी सुंदर स्तुति की, भगवान प्रसन्न होकर के बोले, प्रहलाद जो तुम्हें मांगना हो आज मांग लो, हम वर देने वालों में श्रेष्ठ तुम्हारे सामने खड़े हैं। बरम गुण निधे दैत्य कुलाचूड़ महाराज कुलाचूड़ा महामणे, दैत्य कुल के चूड़ामणि, अर्थात दैत्य कुल में उत्पन्न होने वाले गुणनिधि चूड़ामणि के स्वरूप, तुम जो मांगना चाहते हो सो मांग लो। आज हम मांग देने वालों में परम उदार आपके सामने विराजमान है। परम उदार कहने का महाराज शब्द यही प्रयोग किया है। परम उदार माने सीधा साधा होता है, उदार माने उत ऊर्ध्वम ददाति स उदारा, सह उदारा सोदारा। उदार वह कौन है? उदार उसका नाम नहीं कि महाराज हजार रुपये हों तो हमने दो रुपये दे दिए तो हम बड़े उदार हैं। उदार उसका नाम है कि महाराज हजार रुपये हों और कोई मांगने लगे तो लगे कि हजार रुपये किसी से कर्जा लेकर के हम दे दें, उसका नाम उदार है। अपने पास का नहीं। हमारे महाराज जी ने तो सुनाया उदार शब्द का अर्थ ऐसा बढ़िया किया है। हमारे बाबा के यहाँ एक सेवक थे, उनका परिवार हमारे आश्रम में अभी भी काम करता है, उस परिवार के लोग अभी भी हैं। तो वो सेवक हमारा सब्जी लेने के लिए जाता था, आश्रम में रहता था और किसी को दुखी देखता था तो सब्जी जो लेने के लिए पैसा लेकर के गया वो पैसा दे देता था उसको, ले जाओ। और बाद में आए तो मांगे कुठारी से कि पैसा और लाओ सब्जी लाए, तो कुठारी डांटता था। तो बाबा के पास बात जा गई होगी तो कहा कि ये दे के आया है, तो बाबा ने कहा और दे दो। बाद में कुठारी जी को कहता था बार बार क्या कहते हो, हमारे पगार से काट लेना। और जब उसकी तनख्वाह देने का समय होता था उसके पास कुछ नहीं रहता था, कर्जे में रहता था हरदम। और कर्जा वो किसके लिए? दूसरों के लिए, दीन दुखियों के लिए। तो महर्षि कहते हैं इसका नाम उदार है। लाखों करोड़ों हमारे पास में रखें और हम दो चार रुपए दे दें, कहें उदार शिरोमणि है, तो उनका नाम उदार शिरोमणि नहीं। अपने सामर्थ्य से ज्यादा, मुझे तो लगता है ठाकुर से बड़ा कौन उदार होगा। दुनिया के लोग तो महाराज संपत्ति सुविधा ही देते हैं और ये ठाकुर जी अपने को उठाकर दे देते हैं। अपने कोई देश से बड़ा उदार और कौन होगा, हम ही को ले लो। तो कहा कि परम उदार शिरोमणि समझ करके हमसे मांग लो जो मांगना है। प्रहलाद जी महाराज ये सुन करके बड़े आनंदित हो गए। सर्व संकल्प फल त्यागी, सब संकल्प तो त्यागने वाले भगवान की ओर निहार करके कहा कि प्रभु एक बात कहें, मैं तो जीव हूँ और मुझे तो महाराज पता नहीं है कि क्या मांगूं क्या ना मांगूं। जो दुनिया का सर्वोत्तम, जिसे आप सर्वोत्तम समझते हो, वह हमको दो। जिसको भी आप सर्वोत्तम समझते हैं कि ये सबसे उत्तम है, इससे उत्तम जगत में कुछ दूसरा नहीं है, वह आप कृपा करके हमको दो। जो महाराज इन्होंने कहा तो कहा भाई सर्वोत्तम तो अपने स्वरूप की प्राप्ति ही है।
क्योंकि इससे ज़्यादा कुछ उत्तम है नहीं। क्योंकि उत्तम से उत्तम पदार्थ आप प्यारे इकट्ठे भी कर लो, आप कभी विचार करना, उत्तम से उत्तम पदार्थ हम आप इकट्ठे कर लें, किंतु कितने दिन रहेंगे हमारे पास, कितने दिन, कितने समय। और मैं तो महाराज कई बार देखता हूँ जिनको आज हम उत्तम मान करके बड़े प्रभावित होते हैं ना जगत के वस्तुओं से, तो हमारे इस चित्त रूपी बालक की जो दयनीय दशा है, आप लोगों की तो बात नहीं मैं कहता, अपनी बात बता रहा हूँ। जैसे कोई बालक कोई चीज़ मिल जाती है ना तो बड़ा खुश होता है, खिलौना, कि मम्मी ने खिलौना ला के दे दिया, खिलौना ला के दे दिया, किंतु उस खिलौने के साथ कितनी देर अटैचमेंट रहता है, एक दिन दो दिन, बाद में वो खिलौना कहाँ पड़ा है और वो कहाँ पड़ा है, कोई महत्व तो नहीं है। जगत के जितने भी पदार्थ हैं महाराज, मैंने तो देखा है कि हम लोगों का जो चित्त है ना, ये जड़ के साथ तो ये व्यवहार करता ही है, चेतन के साथ भी करता है। चेतन के साथ कैसे, जगत में जो सेवक आते हैं, जो प्रेमी आते हैं, कुछ दिन तो बहुत भाते हैं, बाद में भाना बंद हो जाते हैं, बाद में वो भी भाना बंद हो जाते हैं, उनका भी महत्व चित्त से चला जाता है। कोई बहुत सेवा करने वाला प्रेमी मिल जाए तो कुछ दिन तो रहता है कि हाँ भाई बहुत अच्छा सेवा करता है, अच्छा सेवा करता है, फिर उससे भी उपरामता हो गई। इस दुनिया में महाराज सबसे उपरामता होने वाली ही है। अपने को छोड़कर, अपने स्वरूप चिंतन को छोड़ करके, और एक कहीं भ्रम में महाराज मत रहिएगा, अगर रहे रहे हो तो निकाल कर फेंक दो। इस दुनिया में अपने अतिरिक्त कोई किसी को चाहता भी नहीं है। सब लोग, जितने लोगों की चाहत है, सबको अपनी चाहत है। ऐसा हमको भले लगता हो कि हम दूसरे को प्यार करते हैं, किंतु सब प्यार करते अपने को ही हैं। अपने को यदि सुख न मिले तो कोई कितना भी प्रिय क्यों न हो, उसका हम त्याग करने के लिए तैयार हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। अपने को जो भी प्रिय न लगे, ये जितनी प्रियता महाराज दिखती है ना, ये सारी की सारी प्रियता अपने लिए ही है। आपको चाहने वाला कोई महाराज है ही नहीं। एक गीता प्रश्न निकला, एक लोटा पानी, ग्रंथ का नाम है एक लोटा पानी। हम बचपन में उसको कई बार पढ़े थे। वैसे ये कई उसमें सच्ची सच्ची कहानियां हैं, एकत्रित की गई, गांव का नाम, नगर का नाम, सबका नाम लिखा गया है। ऐसे महाराज पहले ग्रंथ चलता था ज्ञान वैराग्य प्रकाश, उस ग्रंथ का नाम था ज्ञान वैराग्य प्रकाश। पहले के महात्मा लोग महाराज हम लोगों जैसे अटैची नहीं रखते थे, उनके पास ये ग्रंथ रहते थे और सुविधा की सामग्री भले न हो। हमने महाराज पकड़ महात्माओं को देखा है तो गीता कोई लिए है, एक ग्रंथ कोई ना कोई ग्रंथ, ऐसे वो पहले के महात्मा वो ग्रंथ अपने पास रखते थे, ज्ञान वैराग्य प्रकाश। बड़ा विलक्षण ग्रंथ है, तो बड़ा छोटा कलेवर। जैसे पूज्य स्वामी जी महाराज को मैंने ये yog vashisht की कथा पढ़, पढ़कर सुनाई थी पहले पहले, वैसे ही महाराज मैंने वो कथा स्वामी जी को पहले सुनाई। यहाँ जज स्वामी भी थे, उनको भी उनके कमरे में सुनाई। उनको तो कई जज स्वामी को भी पढ़कर कई ग्रंथ सुनाया मैंने, सायंकाल एक घंटा पढ़ के सुनाता था उनको। तो महाराज उसमें एक बड़ी विलक्षण घटना थी, इससे पता चल जाएगा, हम ज़्यादा विस्तार से वर्णन नहीं करेंगे क्योंकि अभी हमको माया के स्वरूप का वर्णन करके बाद में अपने स्वरूप का भी प्रतिपादन करते हुए वाणी को विराम देना है। तो एक सामान्य ढंग से मैं घटना सुना देता हूँ, उसमें तो नाम लिखा है, सब कुछ पता है, वर्णन लिखा हुआ है। उसमें वर्णन है कि एक बालक किसी महात्मा के पास जाता था और वो महात्मा के पास जो जाता था बालक, तो कुछ दिन के बाद माता पिता को डर लग गया कि कहीं बाबा जी न बन जाए। महाराज इतना दुर्भाग्य का खेल है, चोर बन जाएगा चलेगा, लुटेरा बन जाए चलेगा, जेब कट बन जाए चलेगा, महात्मा नहीं बनना चाहिए, महात्मा नहीं बनना चाहिए बिल्कुल। घर वालों का मन ही नहीं होता है। बड़ा विलक्षण खेल है। जिनके माता पिता ऐसे हों तो मैं तो उनको वंदन करता हूँ। लाखों करोड़ों में कोई ऐसे माता पिता होते हैं जिनको ये हो कि हमारा बालक महात्मा बन जाए, हमारा बालक भगवान की ओर बढ़ जाए। नहीं तो ये माया महारानी को बलिहारी। घर वालों ने सोचा ज़्यादा बाबा जी के पास जाता तो विवाह कर दिया, और विवाह करने के बाद उसने महात्मा के पास जाना बंद कर दिया। वही नून तेल लकड़िया में बेचारा लग गया। ये महात्मा भी ऐसे होते, एक बार पकड़ लेते तो जल्दी छोड़ते नहीं है। महात्मा को एक दिन वो बाजार में मिल गया, बोले क्या बात है विनोद, आना बंद कर दिया? बोले महाराज ऐसी पत्नी मिल गई, बहुत प्यार करती है, मेरी वजह से मेरी बगैर खाती नहीं है, मेरे बगैर सोती नहीं है, और आपके यहाँ सत्संग में आ जाता हूँ तो बड़ी देर हो जाती है, इसलिए हमने सोचा उसका ध्यान रखना है। महात्मा बोले कि सच्चाई देखना चाहते हो? बोले सच्चाई आप क्या दिखाओगे, मैं रोज देखता हूँ। बोले जो तुम देखते हो सच्चाई नहीं है। और महाराज वो महात्मा ने कहा कि तुम मेरे पास आना, मैं सच्चाई दिखा दूंगा कि तुमको कितना कोई कौन कितना प्रेम करते हैं लोग। और महाराज उनको एक ऐसी विद्या सिखाई प्राणायाम साधने की कि वो एक दो घंटे तक प्राणायाम साध सके।
हमको तो हमारे स्वामी जी ने एक ऐसी विद्या सिखाई, हमारे पास विद्या है, कोई डॉक्टर चाहे तो प्रयोग कर ले। एक ऐसी ट्रिक है, वो ट्रिक है, विद्या क्या ट्रिक है। ये रुमाल लेकर के आप लोग अपने आप देख लेना, रुमाल लेकर थोड़ा मोटा ये बता देते हैं, ये बगल में दबा लेना तेजी से, फिर डॉक्टर को कहना तो मिलेगी नहीं उसको, नब्ज नहीं मिलेगी। आप देख लेना प्रयोग करके। खूब मोटा कपड़ा यहाँ बगल में दबा लेना तेजी से, और दबा कर फिर उसको कहना कि नब्ज खोजो, नहीं मिलेगी। हमने महाराज ये प्रयोग किया, ये भी विद्या सिखा दी होगी, महात्माओं के पास तो सब विद्याएं रहती है, सिखा दिया उसको और कहा कि जाना पत्नी को कहना कि आज खीर बनाओ, मालपुआ बनाओ, हमारा बहुत मन है खाने का मालपुआ। और जब मालपुआ खीर तैयार हो जाए, लगभग प्रसाद भोग लगने का टाइम हो, तो कहना मुझे सर दर्द करता है, और दर्द करते करते गिर जाना। गिर जाने के बाद प्राणायाम साध कर फिर देखना कि घट में क्या घटना घटती है। महाराज उसने वैसे किया, और जब गिर गया तो पत्नी आई दौड़ कर, क्या हुआ क्या हुआ, देखा मामला तो गया। सोचा यदि रोना प्रारंभ कर दूंगी, लोग इकट्ठे होंगे, अभी बारह बज रहा है, ले जाते ले जाते सायं होगी, तब तक तो ये महाराज खीर खराब हो जाएगी, गर्मी का टाइम। तो पहले तो हम खीर मालपुआ छान लेते हैं और बाद में रोना प्रारंभ करेंगे। तो महाराज उस देवी ने मालपुआ और खीर बैठ कर छानी चकाचक, और खाने के बाद फिर रोना प्रारंभ किया। अब जब रोना प्रारंभ किया तो घर के लोग जैसे आना होता है नियम, किंतु महाराज वो महात्मा का पक्का चेला था, उन्होंने कहा और भी पूरा देख लेना, ऐसे अधूरा काम नहीं। तो घर में लकड़ी का खंभा था, उसमें पैर फंसा करके बैठा था, उसी में महाराज लेट गया। शरीर कड़ा हो जाता है मरने के बाद। सब लोग महाराज जब ले चलने की तैयारी होने लगी, सब लोग रो रहे थे, पैर निकले ही नहीं। जब पैर नहीं निकले तो लोगों ने कहा भाई इस खंभे को काट दो। तो जो खंभा कटने लगा तो देवी रोती हुई आई, बोले खंभा मत काटो, अब खंभा बनाने वाला तो चला गया है, अब ये खंभा कौन तैयार करेगा, इनका तो शरीर जलना है, पैर ही काट दो, इनका तो शरीर कट जलना ही है, पैर ही काट दो। जो पैर काटने का नंबर आया तो उसने कहा मैं तो जिंदा हूं, मरा नहीं हूं, और उठ करके महात्मा के पास चला गया। तो महाराज आप भ्रम में कहीं मत रहना कि कोई हमको प्रेम करता है। अच्छा ये आप लोग ये मत समझ लेना कि माताओं की तरफ से ही गड़बड़ी है, ये देवता लोग उनसे नंबर वन में है, इनकी बात सुनाएंगे नहीं, हमारे पक्ष वाले हैं, नहीं तो इनसे ज्यादा खतरा मामला माताओं से ज्यादा इन देवताओं का है। ये तो परम स्वार्थी हैं जी, परम स्वार्थी। तो मैं निवेदन बस इतना ही कर रहा था कि इस जगत में सर्वोत्तम यदि कोई है तो अपना स्वरूप ही है अपना, क्योंकि हम सबसे ज़्यादा उसी को प्रेम करते हैं, उससे अतिरिक्त हम किसी को ज़्यादा प्रेम प्रेम करते नहीं हैं। उसके कारण प्रेम भले हो जाए, उसके कारण किसी से प्रेम हो जाए कि हमारे शरीर को जो सुख दे रहा है, हमारे मनोनुकूल व्यापार कर रहा है, व्यवहार कर रहा है, तो हम उससे प्रेम कर बैठें। श्री प्रहलाद जी महाराज ने कहा कि प्रभु यदि आप देना चाहते हो तो जो सर्वोत्तम आप समझते हैं, क्योंकि महाराज मुझे तो पता नहीं कि कौन अच्छी चीज़ है कौन बुरा है, क्या मांगे आपसे। भगवान ने कहा कि अगर ये तुम चाहते हो, भगवान ने यही शब्द प्रयोग महाराज किया है, वो कहते हैं पाप रहित आप सब संदेशों से महाराज संदेहों से ऊपर उठ गए हो, तुम्हारा अंतःकरण पवित्र हो गया है, अब ब्रह्म साक्षात्कार पर्यंत तुमको विचार मिले। ब्रह्म साक्षात्कार पर्यंत विचार तुमको मिले। हमारे vashisht जी महाराज कहते इस प्रकार ram जी ये कह करके महाराज भगवान तो चले गए। उनके जाने के बाद यह विचार करना प्रारंभ किया इन्होंने। ये विचार करते हैं किम अहम नाम तावत स्वाम कोस्मिन भुवन महाराज भुवन आडंबरे। ये चिंतन करते हैं, इनका चिंतन का ये विषय क्या है कि मैं कौन हूं। देखो हम लोगों के चिंतन धारा सबसे पहले प्रारंभ हो ये विद्या कि मैं कौन हूं। आप इसका विचार करते हुए जब जाएंगे, महाराज इन्होंने ये विचार करना प्रारंभ कर दिया है और ऐसी ऐसी युक्तियों से इन्होंने विचार किए हैं, क्योंकि जो मैं नहीं हूं उसका परित्याग कर, करते आप चले जाओ। तो इसमें बड़े विस्तार से कई अध्यायों में महाराज इसका वर्णन किया है कि वो कैसे कैसे विचार करते हैं कि शरीर मैं नहीं हूं। क्यों शरीर मैं इसलिए नहीं हूं कि शरीर प्रकाश्य है और मैं प्रकाशक हूं। शरीर जड़ है, ये शरीर हाथ हमको नहीं जान सकता है, हाथ को हम जानते हैं, ये शरीर हमको जान पाएगा क्या? शरीर हमको नहीं जानता है, हम उसको जानते हैं। ऐसे युक्ति से महाराज एक एक पदार्थ को इन्होंने निराकरण किया है कि ये हम नहीं हो सकते, ये हम नहीं हो सकते, ये हम नहीं हो सकते। और महाराज जब इनको इन्होंने देखा कि ये चिंतन बार बार ये कर रहे हैं, रसमय चिंतन इनका जीवन में चल रहा है, और यह चिंतन करते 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 इनकी बोध की स्थिति हो गई और निर्विकल्प समाधि में चले गए।
ये चिंतन कि मैं कौन हूं, ये विचार युक्ति युक्त श्रुति युक्त महाराज करते करते निर्विकल्प जब समाधि में चले गए तो राजकाज अवरुद्ध हो गया। और नारायण राजा का बहुत बड़ा कर्तव्य होता है, ये बिल्कुल ध्यान देने लायक है। जहां जिस स्थान पर जो व्यक्ति बैठा है, जो उसका कार्य है, अभी राजा थे और राजा समाधि में चले गए, अब भवन से बाहर आना नहीं, प्रकोष्ठ से बाहर आना नहीं, असुर सब उच्छृंखल हो गए। ये जो भावावेश के कारण, क्योंकि कई बार आवेश होता है, आप लोग भी इस आवेश से अभी जैसे यहाँ से जाओगे ना, ये सात दिन का शिवपुराण का अपने इसका yog vashisht का आवेश रहेगा, कुछ दिन तो पक्का रहेगा, क्योंकि हम उसी दिन देख रहे थे, सब शब्दों का आवेश तो हो ही गया था। ऐसे जो आराधना श्री प्रहलाद जी महाराज का जो जीवन था, जिसके आधार पर वो चलते थे, साथ वाले महाराज उसी चिंतन धारा में सब बहने लगे थे, सब वैष्णव बन गए थे, सब भक्ति के प्रवाह से प्रभावित होकर के जीवन यापन कर रहे थे उनके सब। और जब राजा निकले नहीं बाहर, तो धीरे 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 महाराज ये सब लोग उच्छृंखल बनने लगे, आपस में ही झगड़ा करने लगे और महाराज यह चिंतन करने लगे, कभी इधर जाएं कभी उधर जाएं। जब बहुत उच्छृंखल हो गए, स्वर्ग आदि पर भी ये राज करने के लिए महाराज दौड़ने लगे, विषय लोलुप हो गए, तब भगवान इनके समीप आए और नारायण भगवान नारायण इनके समीप आकर के ये जो समाधि में बैठे हुए थे, इनको समाधि से जगाया। और समाधि से जगा करके इन्होंने कहा, समाधि और समाज दोनों बराबर हैं। समाज महाराज दूसरे के लिए जो जिनके जीवन में बोध नहीं हुआ है उनको तो समाधि में सुख मिलेगा, एकांत में सुख मिलेगा, विचार में इस प्रकार सुख। जो बोधवान बन गए हैं, जिनको ब्रह्मात्मैक्य बोध हो गया है, वो महाराज कहीं भी रहें, सुखे सुमम नापेक्षा नोपेक्षा दुख वृत्तिश्रु सुख दुखापयांतु यान्तु। कहा कि महाराज न सुख की इच्छा है न दुख की निवारण की भावना है, क्योंकि उसके अतिरिक्त अपने स्वरूप के अतिरिक्त कुछ देख, देखते ही नहीं है। जब कहीं दूसरा कुछ नहीं है तो फिर एकांत में बैठने की क्या जरूरत है, उद्यम करो। महाराज बात यह है, ये श्रोता को देख करके भी वक्ता बोलते हैं।
ग्रंथ वही होगा, प्रवचन वही होगा, किंतु सबके आधार पर अलग अलग ढंग से वह प्रभाव डालता है। अब ये राम जी महाराज सुन रहे हैं इस कथा को। राम जी को कोई बाबा जी थोड़ी बनाना है vashisht जी महाराज को। उनका उद्देश्य बाबा जी बनाने का नहीं, दुष्टों का दलन करने के लिए वो अवतार लेकर आए हैं। अभी तो लीला महाराज सोलह वर्ष के हुए नहीं हैं, अभी तो इनको पूरी की पूरी लीला करनी है। इसलिए उनके लिए तो महाराज उद्योग ही सिखाना है, उद्योगी ही ने बनाना है, क्योंकि उद्योग उद्योग वाले नहीं होंगे, उद्यम नहीं धारण करेंगे तो काम कैसे बनेगा। तो महाराज जी उद्यम में प्रयुक्त करना है, इसलिए महाराज ये लीला इनको सुना करके इनको भी उद्यम में ही प्रयुक्त किया गया। फिर उन्होंने महाराज प्रजा का पालन करना ठीक ढंग से किया है और बिल्कुल जीवन मुक्त होकर के, जैसे जनक जी महाराज जीवन मुक्त होकर जीते थे, जैसे जनक जी महाराज जीवन मुक्त होकर जीते थे, जैसे सुखदेव जी महाराज जीवन मुक्त होकर जीते थे, वैसे ही श्री प्रहलाद जी महाराज भी जीवन मुक्त होकर ही जिए हैं, राग द्वेष से बिल्कुल ऊपर उठ करके। हमारे महाराज श्री एक इनका चरित्र सुनाते थे प्रहलाद जी महाराज का, मैंने सुना है कि देवगुरु बृहस्पति का बेटा कच और इनका बेटा श्री प्रहलाद जी महाराज का बेटा, ये देखिए कैसे जीवन मुक्त महापुरुष राजा के पद पर बैठे हैं तो पक्षपातपूर्ण जीवन नहीं है, बिल्कुल न्यायपूर्ण जीवन। तो चरित्र बड़ा अन्य विष्णु पुराण में उसका वर्णन है उस चरित्र का। तो ये दोनों महाराज वन में गए थे, एक सुंदर कन्या देखी, उस सुकेशनी उसका नाम था, सुंदरी थी। उस कन्या को देखा तो ये दोनों पहुंच गए, और जब दोनों उनके समीप पहुंचे तो उसने प्रस्ताव रखा कि हम तुम दोनों में से वर्ण तो एक का करेंगी, और जो तुम दोनों में से श्रेष्ठ होगा उसका वर्ण करेंगी, और जो छोटा होगा उसको फांसी की सजा होनी चाहिए, उसको मृत्युदंड मिलना चाहिए। अब महाराज ये दोनों उसके रूप पर अनुरक्त हो गए थे, तो दोनों में श्रेष्ठ कौन है ये कौन बताएगा कि देवगुरु बृहस्पति का बेटा कच श्रेष्ठ है कि इस समय राजा का बेटा महाराज इनका बेटा श्रेष्ठ है। तो पूछा गया न्याय के लिए कहाँ चलेंगे? कच ने कहा कि राजा के पास, प्रहलाद जी महाराज के पास। और श्री प्रहलाद जी महाराज के पास जब न्याय के लिए आए तो श्री प्रहलाद जी महाराज ने बेफिक्र होकर के कहा कि देवगुरु बृहस्पति का बेटा कच ही श्रेष्ठ है।
उस देवी ने कहा कि आपको ये पता है, अगर आप उसको कनिष्ठ बताओगे तो फांसी की सजा है, उसको मृत्युदंड है। उन्होंने कहा हमको पता है, किंतु जो सच्चाई है वो हम बोलेंगे। और वही बोला। बाद में तुम्हारे पुराणों में वर्णन ने कच ने स्वीकार ही नहीं किया। और कच ने कहा कि जब उन्होंने हमारा निर्णय दे दिया तो कहा विवाह बोले मेरे को उसको साथ विवाह नहीं करना है। विवाह नहीं किया और कहा कि यदि ये दंड दे दिया जाएगा तो आज के बाद राजा कौन न्याय करेगा, कोई न्याय नहीं करेगा। तो जीवन मुक्त महापुरुष ऐसे हैं श्री प्रहलाद जी महाराज कि अगर बेटे को भी मौत की सजा मिलने वाली हो और महाराज तब भी वह न्याय से इधर उधर नहीं हटेंगे, अपने न्याय का परित्याग नहीं करेंगे। तो उन्होंने जीवन तो ऐसा ही होना चाहिए। बोलो भक्तवत्सल भगवान की।